Hello friends, welcome to F D S pharmacy. तो आज के क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं जो Diploma in Pharmacy का सेकंड ईयर का सब्जेक्ट है फार्माकोथेरेप्यूटिक, इसका chapter number two D central nervous system, lecture number two है इसका। और आज की क्लास में हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं Parkinson's Disease हो गया, पार्किंसन, और इसके Types हो गए, etiology, pathogenesis, clinical manifestation, non pharmacological management और फार्माकोलॉजी मैनेजमेंट। ये सारी चीजें आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप इनकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो, F D S pharmacy dot in से, और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, वहां पे हम डेली अपडेट डालते रहते हैं, जिससे क्या है आपकी एग्जाम की प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। तो चलिए आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे हम बा, पहले बात करेंगे Parkinson's Disease के बारे में। It is a chronic progressive disease, ठीक है, ये एक क्रोनिक और प्रोग्रेसिव और न्यूरो डीजनरेशन डिसीज डिसऑर्डर है, ठीक है। क्या है ये? एक क्रोनिक और प्रोग्रेसिव और न्यूरो न्यूरो डीजनरेशन डिसऑर्डर है। In which slow down the voluntary movement of the body. इसमें क्या होता है कि स्लो डाउन हो जाता है वॉलंटरी जो मूवमेंट होते हैं बॉडी के, वो। ब्रेडिकाइनेसिया, मसल्स टोन चेंज, यानी जो मसल्स टोन होती है वो चेंज हो जाती है। Rigidity and tremor at rest, ठीक है, ट्रीमर एट रेस्ट कंडीशन में ये आपको देखने को मिल सकती है, ठीक है, ट्रीमर, ठीक है, आपके जो वॉलंटरी मूवमेंट हो जाते हैं वो कम हो जाने लगते हैं, ठीक है, Parkinson's Disease में। ईटियोलॉजी की बात करें, ईटियोलॉजी यानी कॉजेस, यानी किस चीज़ों की वजह से हो सकती है, तो एक तो जनरल फैक्टर्स हो गए, और एडवांसिंग एज यानी सिक्सटी से ज़्यादा एज हो चुकी है तो उस कंडीशन में, या हेड इंजरी कंडीशन में, या ड्रग जैसे लाइक न्यूरोलिप्टिक ड्रग ले लियो हो, या एंटी इमेटिक्स ड्रग्स की वजह से भी ये देखने को मिल सकता है। Exposure to toxins, low production of dopamine, ठीक है, low production of dopamine condition में भी आपको ये जो है देखने को मिल सकती है Parkinson disorder. Pathology of Parkinson disease की बात करें तो देखिए डीजनरेशन ऑफ डोपामाइन प्रोडक्शन, यानी डोपामाइन प्रोडक्शन का कम होने लगा, यानी डोपामाइन जो कम प्रोडक्शन होने लगी, उसकी वजह से क्या हुआ कि जो डोपामाइन है उसकी डेफिशिएंसी होने लगी, यानी डोपामाइन की कमी होने लगी, ठीक है। उसके बाद जो normal balance between dopamine and acetylcholine disturb, यानी जो नॉर्मल बैलेंस होता है डोपामाइन और एसिटाइलकोलाइन के बीच में वो डिस्टर्ब हो जाता है। मोटर कंट्रोल, उसकी वजह से क्या होता है, जो मोटर कंट्रोल है वो इफेक्ट होते हैं। उसके बाद जो है ट्रेमोर होता है, रिगिडिटी और ब्रेडिकाइनेसिया, यानी इनवॉलंटरी फंक्शन देखने को मिल सकता है, ठीक है। उस कंडीशन को हम बोलते हैं Parkinson's Disease, ठीक है। यानी सिंपल वर्ड्स में क्या है, अगर आपका डोपामाइन प्रोडक्शन कम हो रहा है तो उसकी वजह से क्या होगा, डोपामाइन की कमी होगी, उसकी वजह से जो डोपामाइन और एसिटिलकोलिन है उस डिस्टर्ब हो जाएंगे, बैलेंस नहीं होंगे, उनके जो मोटर कंट्रोल है वो इफेक्टेड हो जाएंगे। उसके बाद जो सिम्टम्स है ट्रेमर, रिगिडिटी और ब्रैडीकाइनेसिया आपको देखने को मिले, उस कंडीशन को हम बोलते हैं Parkinson's Disease, ठीक है। Clinical Manifestation की बात करें यानी सिम्टम्स की, तो देखिए स्लो मूवमेंट देखने को मिलता है आपको, ट्रीमोर या ट्रिमलिंग देखने को मिलती है, low volume of speech, dropping of saliva यानी मुंह में से सलाइवा गिरता ही रहता है, और constipation, tendency to fall backward यानी टेंडेंसी होना बैकवर्ड फॉल हो जाना या डिप्रेशन, ठीक है। ये सारे जो है सिम्टम्स हैं Parkinson's Disease के। अब बात करें नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की, तो avoid and discourage the all activity which cause induce the depression and stress and sleep and disorder, यानी अवॉइड करनी चाहिए जो ऐसी एक्टिविटी जो कि डिप्रेशन दिखाती है, स्ट्रेस या स्लीप या डिसऑर्डर कुछ भी दिखाती हैं। तो follow and change the diet plan according to the own demand and prescribe by any R M P, ठीक है। यानी फॉलो करें डाइट को जो कि अपने डिमांड के अनुसार यानी प्रिस्क्राइब करी हो आर एम पी के द्वारा। प्रैक्टिस the yoga practice करें, मेडिटेशन करें, फिजिकल एक्सरसाइज करें regularly. Ventilation is one of the reason which lead to brain disorder and cardiac disorder also, यानी वेंटिलेशन जो एक रीजन है जिसकी वजह से लीड होता है brain disorder and cardiac disorder. Practice of herbal and natural medicine other than allopathic, यानी प्रैक्टिस होना हर्बल और नेचुरल मेडिसिन की other than allopathic. Do such all activity which make you happy cheerful, यानी सच एक्टिविटी जो कि मेक you happy यानी आपको हैप्पी फील कराते हो और चेयरफुल, ऐसी एक्टिविटी आपको करती रहनी चाहिए। अब बात करते हैं फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट की, तो इसमें आपको जो है लिविडोपोन हो गए, लिविडोपोना और डोपामाइन एंटागोनिस्ट हो गए, एम ए ओ आई हो गए, ठीक है, एंटीकोलिनर्जिक ड्रग हो गए, ठीक है, ये ड्रग्स के एग्जांपल्स हैं, ये आप देख सकते हो। तो आज की क्लास में हमने क्या क्या डिस्कस किया, देखिए सबसे पहले हमने Parkinson's Disease के बारे में देखा, उसके बाद ईटोलॉजी यानी कॉजेस किन किन फैक्टर्स की वजह से वो कॉज होती है, फिर Pathogenesis देखा कैसे कैसे डिसीज जो है वो बढ़ती जाती है, और Clinical Manifestation देखे यानी सिम्टम्स क्या क्या हैं उसकी, नॉन फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट देखे, और उसके बाद फार्माकोलॉजिकल मैनेजमेंट, ठीक। अगर आप इनकी पीडीएफ नोट डाउनलोड करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो, F D S pharmacy dot in और डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, वहाँ पे हम डेली अपडेट डालते रहते हैं, जिससे क्या आपकी एग्जाम की प्रैक्टिस अच्छे से हो जाएगी। लाइक करें, शेयर करें अपने फार्मेसी फ्रेंड्स में और चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching the video.